सो हेलो दोस्तों welcome back to my new video. तो चलिए फिर कुछ STOCKS एंड उनके रिगार्डिंग अपडेट्स को कवर करते हैं। देखिए दोस्तों, इस वीडियो में मैं बजट रिलेटेड कुछ भी अपडेट शेयर नहीं करूंगा आप लोगों के साथ। कंपनी के रिगार्डिंग कुछ अपडेट्स बाहर निकल के आ रही है, उनके साथ टेक्निकल एनालिसिस करके आप लोगों तक ये वीडियो मैं पहुंचाने वाला हूं। तो पहला स्टॉक हमारे लिस्ट में बजाज फाइनेंस लिमिटेड, आज के दिन 2.2% का डाउनफॉल देखने को मिला एंड इसी के साथ ये स्टॉक 6727 रुपीज़ के लेवल पे ट्रेड कर रहा है। अब देखिए दोस्तों, बहुत से ऐसे लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स हैं जो अभी बजाज फाइनेंस को होल्ड करते हुए परेशान हो चुके हैं, क्योंकि अगर मैं इसका लॉन्ग टर्म चार्ट आपको दिखाऊं तो आपको दिखेगा कि स्टॉक काफ़ी लंबे समय से कंसोलिडेट कर रहा है। 2021 से कंसोलिडेशन का फेज़ चालू हुआ और वो कंसोलिडेशन अभी भी कंटिन्यू देखने को मिल रहा है। अब देखिए दोस्तों, आज ही के दिन कंपनी ने अपने क्वार्टर वन के रिजल्ट को पब्लिश किया है। तो सबसे पहले मैं आपको इनके कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट्स दिखाता हूं, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आगे हमें क्या करना चाहिए, खरीदना चाहिए, बेचना चाहिए या फिर क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं। तो यहाँ पे देखिए जितने भी फिगर्स हैं वो हमें इन करोड़ देखने को मिल रहे हैं। कंपनी के सबसे पहले इंटरेस्ट इनकम पे नज़र डालते हैं कि ब्याज से इस बार कंपनी ने कितना कमाया है। तो आप देखोगे 10,819 करोड़ से बढ़ के हो चुका है 14,000 करोड़ ईयर ऑन ईयर बेसिस में। सीक्वेंशियल बेसिस में भी 13,230 करोड़ से बढ़ के हो चुका है 14,000 करोड़। मतलब इनका जो ब्याज का कमाई है वो इस बार अगेन इंक्रीज हुआ है year on year and Q on Q दोनों में ही। टोटल इनकम पे अगर आप नज़र डालोगे तो से, सेम फिगर है, ईयर ऑन ईयर 12,499 करोड़ से बढ़ के हो चुका है 16,102 करोड़। क्वार्टरली बेसिस में भी 14,931 करोड़ से बढ़ के हो चुका है 16,102 करोड़। तो चलिए इनकम और यहाँ पे इनका इंटरेस्ट इनकम में तो अच्छा खासा इंक्रीज हमें मिल रहा है देखने को। अब चलिए इनके टोटल एक्सपेंस पे एक बार नज़र डालते हैं। तो देखिए खर्चा भी अच्छा खासा इंक्रीज हो गया है। ईयर ऑन ईयर 7,900 करोड़ से बढ़ के हो चुका है 10,800 करोड़। अब ओवरऑल नेट प्रॉफिट के फिगर को अगर आप देखोगे तो ठीक ठाक इंक्रीज हुआ है। ईयर ऑन ईयर 3436 करोड़ से बढ़ के हो चुका है 3911 करोड़। क्वार्टरली बेसिस में 3824 करोड़ से बढ़ के हो चुका है 3911 करोड़। अब देखिए दोस्तों सीक्वेंशियल बेसिस में माइनर इंक्रीज है, मगर इंक्रीज है, यहाँ पे हमें डी ग्रोथ देखने को नहीं मिल रहा है। तो ये एक पॉइंट हम लोग नोटिस करेंगे और इसी के साथ इस बार कंपनी के अर्निंग पर शेयर पर नज़र डालेंगे तो ईयर ऑन ईयर 56 से बढ़ के हो चुका है 63, क्वार्टरली बेसिस में 61.9 से बढ़ के हो चुका है 63.28। तो देखिए दोस्तों profit, revenue, interest income, earning per share सारा चीज़ें इंक्रीज हुआ है। अब मार्केट के एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंगली देख लेते हैं कि कंपनी के रिजल्ट्स कैसे आए हैं। तो यहाँ पे मैं बाज़ार के एक्सपेक्टेशन को ओपन करता हूँ। इस पर्टिकुलर आर्टिकल में यहाँ क्लियरली मेंशन किया हुआ है कि ट्यूसडे ऑन ट्यूसडे मतलब आज के दिन Bajaj Finance reported 14 percent year on year growth in its consolidated net profit. कितना प्रॉफिट इनका आया था? 3,912 crore for the first quarter ended June 2024। The profit was slightly below the street estimates. Street का एक्सपेक्टेशन था कि इस बार कंपनी पेश करेगी 3947 करोड़ का नेट प्रॉफिट, मगर इस बार कंपनी ने प्रॉफिट पेश किया है 3912। तो अल्टीमेटली आप यहाँ पे ये कह सकते हो कि बाजार के एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंगली माइनर डिक्रीज यहाँ पे कंपनी के प्रॉफिट के फिगर में हमें देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पे आगे हमें क्या करना चाहिए? एक्सपेक्टेशन तो हम लोगों ने देख लिया कि चलो भाई कंपनी का जो प्रॉफिट है वो बाजार के एक्सपेक्टेशन के हिसाब से आए नहीं है, और स्टॉक ऑलरेडी अपने पिछले 3-4 साल से अंडर परफॉर्म ही कर रहा है। तो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा कि इस ट्रेंड लाइन को आप लोग ड्रॉ कर लो, अभी आप लोग ड्रॉ कर लो, स्क्रीन को पॉज करो और अपने चार्ट में जाके इस तरीके से बजाज फाइनेंस का इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन को आप लोग ड्रॉ करो, क्योंकि ये स्टॉक का इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है, ठीक है। अगर इन केस इस रिजल्ट के बाद बाजार अगर नेगेटिवली रिएक्ट करता भी है तो यहाँ पे कुछ क्वांटिटी मैं पर्सनली खरीदना पसंद करूँगा, क्योंकि ये स्टॉक का one of the major support level है। और अगर इन केस ये स्टॉक ब्रेकडाउन करता है, जो अभी तक तो हुआ नहीं है, पिछले 3-4 साल से आप अगर देखोगे तो ये एकदम रॉक की, सॉलिड रॉक की तरह ये ट्रेंड लाइन सपोर्ट के तौर पे एक्ट कर रहा है, तो ब्रेकडाउन होने के चांसेस कम है। और अगर इन केस ब्रेकडाउन होता भी है तब ये स्टॉक डायरेक्टली आपको मिलेगा कहाँ, 5600 के लेवल पे। तो अब देखना इंटरेस्टिंग रहेगा कि कल अगेन ये स्टॉक अपने ट्रेंड लाइन पे सपोर्ट लेके रिवर्स करने की कोशिश करता है या फिर finally after 4 to 5 attempts stock के सपोर्ट लेवल का ब्रेकडाउन करता है। ये ये चीज़ तो हम लोग कल देखेंगे। अब देखिए दोस्तों, अगर आप लोगों ने एक भी शेयर नहीं खरीदा बजाज फाइनेंस का, आप खरीदना चाहते हो तो कुछ क्वांटिटी आप ट्रेंड लाइन पे खरीद लो, कुछ क्वांटिटी आप proper bullish price action form होने के बाद खरीदना। और अगर आप लोगों ने ऑलरेडी अच्छा खासा क्वांटिटी खरीद रखा है, कैपिटल अपने पोर्टफोलियो के अकॉर्डिंगली एलोकेट कर रखा है, तो फिर अननेसेसरली एवरेजिंग करने की भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। मेरे हिसाब से ज़्यादा नेगेटिवली रिएक्ट नहीं करना चाहिए स्टॉक को इनके रिजल्ट्स को देखने के बाद। हालांकि अभी बजट का सेशन है और बाज़ार बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है, तो देखते हैं कि कल किस तरीके का यहाँ पे बिहेवियर मिलता है देखने को। अब अगले स्टॉक की ओर बढ़ने से पहले आपको मैं बताना चाहूँगा कि आप फ्री में Upstox में DEMAT Account ओपन कर सकते हो। फ़ायदा उसका ये होगा कि अकाउंट तो आपको फ्री में मिल ही जाएगा, और इसी के साथ एक व्हाट्सएप चैनल क्रिएट किया गया है for educational and research purpose, उसका एक्सेस भी आपको मिल जाएगा। तो इस चीज़ का फ़ायदा उठाइए। अकाउंट ओपनिंग का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लस कमेंट सेक्शन में पिन किया हुआ अवेलेबल है। तो देखिए, पहला स्टॉक तो हम लोगों ने डिस्कस कर लिया जिसमें हमें बाज़ार के एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंगली थोड़ा सा यहाँ पे म्यूटेड प्रॉफिट में ग्रोथ देखने को मिल रहा है। अब अगला स्टॉक हमारे लिस्ट में लक्स इंडस्ट्रीज लिमिटेड। देखिए दोस्तों, बाजार कितना वॉलेटाइल है पिछले कुछ दिनों से, और उस वॉलेटाइल मार्केट में भी लक्स इंडस्ट्रीज के स्टॉक को आप देखोगे तो ये चट्टान की तरह खड़ा है अपने अपर लेवल पे ही। एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल था जिस लेवल पे ये स्टॉक कंटिन्यूसली घोड़े की तरह दौड़ते हुए ऊपर की ओर मूव कर रहा था। और यहाँ पे घोड़े का दौड़ना इन द सेंस मैं कह रहा हूँ कि with in few days stock कितने परसेंटेज का रैली शो करता है फ्रॉम लोअर लेवल, ऑलमोस्ट 90%। अब इतने तेज़ रफ्तार में अगर कोई स्टॉक ऊपर जाएगा तो ये तो पॉसिबल है नहीं कि अपने रेजिस्टेंस को इसी मोमेंटम के साथ ब्रेकआउट दे देगा। जो ऑलरेडी लोअर लेवल से 100% का रैली शो कर चुका है वो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का इंस्टेंटली ब्रेकआउट दे नहीं सकता है। वहाँ पे अब एक लंबा कंसोलिडेशन होगा या फिर एक माइनर पुल बैक मिलेगा देखने को। और यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो पुल बैक मिला भी, अपने रेजिस्टेंस लेवल से स्टॉक लिटिल बिट नीचे रिट्रेस किया और इंस्टेंटली अब लोअर लेवल से एक शार्प रिकवरी भी हमें मिल रहा है देखने को। आज के दिन बाजार में वोलेटिलिटी के चलते ये स्टॉक लाल निशान में ट्रेड कर रहा था, मगर एट द एंड बाजार क्लोज होते होते स्टॉक में एक शार्प रिवर्सल आया लोअर लेवल से एंड ये अल्टीमेटली अपर लेवल पे जाके क्लोज हो गया। तो लक्स इंडस्ट्रीज अभी भी स्ट्रांग बना हुआ है। जिस दिन ये स्टॉक प्रॉपर रेजिस्टेंस लेवल का ब्रेकआउट देगा, ये रेजिस्टेंस है 2076 रुपीज़ का, यहाँ पे आप नोट कीजिए कि जैसे ही 2076 या फिर 2080 के आसपास का जो लेवल है, इसको जैसे ही स्टॉक ब्रेकआउट करेगा फिर इसके टारगेट्स हमें काफ़ी ऊपर के देखने को मिल रहे हैं। जैसे कि पहला टारगेट है 2600 का और उसके बाद ये डायरेक्टली पहुंचेगा कहाँ पे, 3300 का। अब ये लेवल्स पे जाके ये गिरेगा नहीं, मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ इन लेवल्स पे जाके लिटिल बिट रिट्रेस करेगा, साइडवेज वोलेटाइल होगा, फिर एट द एंड ब्रेकआउट देगा। अल्टीमेटली ब्रेकआउट ही देना है क्योंकि अब ये स्टॉक अपने ट्रेंड को बदल चुका है। जब स्टॉक ट्रेंड को बदला नहीं रहता है, डाउन ट्रेंड में रहता है, तो वहाँ पे करेक्शन के चांसेस रहते हैं। वहाँ पे रेजिस्टेंस को टच करके क्या होगा स्टॉक में कोई नहीं बता सकता। मगर यहाँ पे जब स्टॉक का ट्रेंड ही बदल गया है, ये अप ट्रेंड की ओर कन्वर्ट हो गया है, तो ये रेजिस्टेंस पे जाके वॉलेटाइल होगा, मगर एट द एंड ये रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट ही देने वाला है। तो इन STOCKS पे भी आपको अभी अपना नज़र बनाए रखना चाहिए। स्मॉल कैप कैटेगरी की हाई ग्रोथ स्टॉक है, यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट्स का इंतजार कीजिए, उसके बाद अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट आप इस हाई ग्रोथ स्टॉक में भी कर सकते हो। ये आपका पॉइंट ऑफ व्यू, आप, आपका चॉइस है। हालांकि मैंने तो STOCKS को शॉर्टलिस्ट करके आप लोगों को बता दिया, अब फाइनल डिसीजन तो आपका खुद का रहना चाहिए, खुद के रिसर्च एनालिसिस के बाद। अपना पॉइंट ऑफ व्यू ज़रूर शेयर कीजिएगा इन दोनों STOCKS के रिगार्डिंग, कल क्या हो सकता है इन दोनों STOCKS में, स्पेशली बजाज फाइनेंस में। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ। ओके then, bye bye.